पाठ ग्यारह, प्रायश्चित। प्रस्तुत कहानी के लेखक हिंदी के वरिष्ठ कहानीकार श्री भगवती शरण वर्मा। यह आपकी बहुत प्रसिद्ध और लोकप्रिय कहानी है, जिसमें आपने रामू की बहू और कबरी बिल्ली के माध्यम से समाज के व्याप्त व्याप्त अंधविश्वासों पर करारी चोट ली की है। कहानी की भाषा और शैली बहुत सरस और रोचक है। अगर कबरी बिल्ली, अगर कबरी बिल्ली घर भर में किसी से प्रेम करती थी तो रामू की बहू से, और अगर रामू की बहू घर में, घर भर में किसी से घृणा करती थी तो कबरी की, कबरी बिल्ली से। रामू की बहू दो महीने हुए मायके से प्रथम बार ससुराल आई थी। पति को प्यारी और सास की दुलारी चौदह वर्ष की बालिका भंडार घर की चाबी उसकी करधनी में लटकने लगी। नौकरी, नौकरों पर उसका हुक्म चलने लगा और रामू की बहू घर में सब कुछ सास जी ने माला ली और पूजा पाठ में मन लगाया। लेकिन बहू ठहरी चौदह वर्ष की बालिका, अभी भंडार घर खुला है तो कभी भंडार घर में बैठे बैठे सो गई। कबरी बिल्ली को मौका मिला, घी दूध पर वह जुट गई। रामू की बहू की जान आफत में और कबरी बिल्ली के छक्के पंजे। रामू की बहू हांडी में घी रखते रखते ऊंच रखते रखते ऊँघा गई और बच, बचा हुआ घी कबरी के पेट में। रामू की बहू दूध ढककर मिसरानी को जिस देने वाली और दूध नदरात। अगर बात यही तक रह जाती तो बुरा ना था। कबरी राम, कबरी बिल्ली रामू की बहू को कुछ ऐसा परख गई कि रामू की बहू के लिए खाना पीना दुश्वार। रामू की बहू के कमरे में खीर से भरी कटोरी पहुँची और रामू जब तक जाए तब तक कटोरी साफ चट हुई। बाजार से मलाई आई और जब तक रामू की बहू ने पान लगाया, मलाई गायब।
रामू की बहू ने तय कर लिया कि या तो वही घर में रहेगी कब या कबरी बिल्ली ही। मोर्चाबंदी हो गई और और दोनों सतर्क। बिल्ली फंसाने बिल्ली फंसाने का कटघरा आया। उससे दूध मलाई, चूहे तथा बिल्ली को स्वादिष्ट लगने वाले विविध प्रकार के व्यंजन रखे हुए, लेकिन बिल्ली ने उधर निगाह तक न डाली। इधर इधर कबरी बिल्ली ने सरगामी दिखलाई। अभी तक तो वह रामू की बहू से डरती थी, अब वह साथ लग गई, लेकिन इतने सारे फासले पर कि रामू की बहू उसको हाथ ना लगा सके। कबरी के हौसले कबरी के हौसले बहु जाने से बढ़ जाने से रामू की माँ का घर में रहना मुश्किल हो गया। उसे मिलती थी सास की मीठी झिड़कियाँ और पति देव को मिलता था रूखा सूखा भोजन। एक दिन रामू की बहू ने रामू के लिए खीर बनाई। पिस्ता, बादाम, मखाने और तरह तरह के मेवे दूध में औटाए गए। सोने का वर्क चिपकाया गया और खीर से भरकर कटोरा कमरे में ऐसे ऊँचे ताक पर रख दिया रखा गया जहाँ बिल्ली ना पहुँच सके। रामू की बहू इसके बाद पान लगाने की में लग गई। उधर कमरे में बिल्ली आई। ताक के नीचे खड़े होकर उसने ऊपर कटोरे की ओर देखा। सूझा सूंघा माल अच्छा है। ताक की ऊंचाई अंदाजी और देखा रामू की बहू पान लगा रही है। पान लगाकर रामू की बहू सास जी को पान देने चली गई तो कबरी ने छलांग मारी, पंजा कटोरे में लगा दिया लगा और कटोरा झनझनाहट की आवाज़ के साथ फर्श पर पड़ा। आवाज़ रामू की बहू के कान में पहुँची। सास के सामने पान फेंककर वह दौड़ी। क्या देखती है कि फूल का कटोरा टुकड़े टुकड़े, खीर फर्श पर और बिल्ली डटकर खीर उड़ा रही है। रामू की माँ को देखते ही कबरी चंपत। रामू की माँ रामू की बहू पर खून सवार हो गया। ना रहे बाँस ना बजे बांसुरी। रामू की बहू ने कबरी की हत्या पर कमर कस ली।